राजस्थान रॉयल्स और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच आज IPL 2020 का चौथा मुकाबला खेला जाना है। पहले मुकाबले में गत विजेता मुंबई इंडियंस को मात देने के बाद चेन्नई ने जीत से आगाज किया था। वहीं राजस्थान की टीम इस बार काफी अच्छी दिखाई दे रही है और वह टूर्नामेंट का आगाज जीत के साथ करना चाहेगी। मैच से पहले राजस्थान के लिए दो बड़ी दिक्कतें रहेंगी। स्टोक्स जहां अभी भी अपने परिवार के साथ न्यूजीलैंड में है, वहीं बटलर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज खत्म कर अपने परिवार के साथ यूएई पहुंचे। उन्हें अब 36 घंटों का नियमित क्वारंटाइन करना होगा, जिसके बाद ही उन्हें टीम के साथ जुड़ने की इजाज़त मिलेगी। बटलर के ना रहने से वह रॉबिन उथप्पा और अंडर 19 वर्ल्ड कप में शानदार प्रदर्शन करने वाले यशस्वी जायसवाल से सलामी बल्लेबाजी करवा सकते हैं। इनके अलावा मिडिल ओवर में उनके पास संजू सैमसन, स्टीव स्मिथ और डेविड मिलर जैसे बल्लेबाज हैं। स्मिथ ने कनेक्शन से जुड़े सभी टेस्ट पास कर लिए हैं, जिसके बाद वह राजस्थान की टीम से खेलने के लिए फिट हैं। वहीं चेन्नई सुपर किंग्स की विनिंग प्लेइंग इलेवन में बदलाव की उम्मीद कम है। IPL में ये दोनों टीमें अभी तक 21 बार एक दूसरे का सामना कर चुकी हैं, जिसमें 14 बार चेन्नई ने तो 7 बार राजस्थान की टीम ने बाजी मारी है। हेड टू हेड मुकाबलों में तो चेन्नई की टीम ने अपना दबदबा बनाए रखा है, लेकिन इस बार राजस्थान की टीम इस रिकॉर्ड में सुधार करना चाहेगी।